Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो आप सबको कृष्ण जन्मोत्सव की बहुत बहुत बधाई और इसी अवसर पर मैं आपके लिए लाई हूँ मेवा के लड्डू, जो कि बहुत immunity booster हैं, उसी के साथ हाई न्यूट्रिशियस वैल्यू इसमें है, क्योंकि जो इसमें चीज़ें हमने डाली हैं वो सारी ही सेहत के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी हैं, फ़ायदेमंद हैं। तो फुल वीडियो ज़रूर देखिए और इसे आप अपने बच्चों को दे सकते हैं, जिससे उनकी इम्यूनिटी को एकदम बूस्ट करेगा ये लड्डू। तो फुल वीडियो ज़रूर देखिए, I am sure आपको ज़रूर पसंद आएगी। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पर एक कढ़ाई, नॉन स्टिक कढ़ाई ली है मैंने, और इसको हमने गैस पर रख दिया है। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी करीब दो टेबलस्पून के करीब बादाम की मिंगी है और 50 ग्राम है ये वेट में। तो इनको डालने के बाद मैं इसको ड्राई रोस्ट करूँगी एक से दो मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि बादाम हमारी याददाश्त को तेज़ करते हैं और हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। उसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पर 50 ग्राम के करीब काजू। काजू भी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं हमारी हेल्थ के लिए, हमारी बोन्स के लिए और बालों और स्किन को भी अच्छा करते हैं ये। तो इनको भी हम एक से दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसके बाद मैंने लिया है पिस्ता, यहाँ पर वन टेबल स्पून, करीब 20 ग्राम करीब करीब ये पिस्ता है। इसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पर pumpkin सीड। तो तो फ्रेंड्स, इसको भी हमें ड्राई रोस्ट करना है एक से दो मिनट के लिए। और पिस्ता प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है जो कि हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है। और साथ ही pumpkin seeds भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इनको भी हम एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो अब इसी के साथ मैं डाल रही हूँ makhana. तो makhana तो हम सब एक कप मैंने makhana लिया है और ये हम सभी को पता है कि makhana कितना फ़ायदेमंद होता है वेट लॉस में, और इसमें बहुत सारी ऐसी न्यूट्रिशियस वैल्यू होती है जो हमारी हेल्थ को बहुत ही फ़ायदा करती है। तो फ्रेंड्स, इसको भी हम एक से दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए, अब करीब करीब इन सारी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करते हुए मुझे चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये जो सारी चीज़ें हैं वो रोस्ट हो गई हैं अच्छे से। ये देखिए, makhana भी चूरा हो रहा है और जो pumpkin सीड है वो भी फूल गए हैं। तो इसका मतलब है कि हमारी जो मेवा है वो ड्राई रोस्ट हो चुकी है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और प्लेट में निकाल के हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो अब मैंने वही कढ़ाई दोबारा से रख ली है और इसमें डालेंगे हम पॉप तो अब इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून poppy seeds और इसे भी हम एक मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। तो poppy seeds भी फ्रेंड्स एंटी इन्फ्लेमेटरी एबिलिटी होती है इसमें और ये स्लीप डिसऑर्डर को भी ठीक करता है। तो इसको हमने अलग इसलिए ड्राई रोस्ट किया है क्योंकि इसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो बहुत ऐसी होती है कि बहुत जल्दी ड्राई रोस्ट हो जाता है। तो इसके बाद मैंने इसमें डाला है वन टेबल स्पून खरबूजे के बीज और जो खरबूजे के बीज होते हैं वो भी एक हाई प्रोटीन का सोर्स होता है, विटामिन, मिनरल, कॉपर, आयरन से भरपूर होते हैं। तो इसको भी मैंने वन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लिया है मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो अब ये देखिए, हार्डली मैंने इन दोनों चीज़ों को दो मिनट तक ड्राई रोस्ट किया है, क्योंकि इनको हमने अलग से इसलिए ड्राई रोस्ट किया है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। अब तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं, मैंने इसको एक प्लेट पे मैं निकाल लेती हूँ। और फ्रेंड्स, हमने जो सीक्वेंस लिया है सब चीज़ों को रोस्ट करने का, वो इसलिए क्योंकि जिस जिस हिसाब से जो चीज़ रोस्ट होती है, क्योंकि बादाम रोस्ट होने में देर लगती है, इसलिए हमने सबसे पहले बादाम लिया, उसके बाद काजू। तो आप उसी सीक्वेंस से इन सारी चीज़ों को रोस्ट करिए। अब देखिए ये सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो चुकी हैं, ये देखिए अच्छे से क्रश हो रही हैं। तो अब इसको हम एक मिक्सी के जार में डाल देंगे। और ये देखिए ये हमने अलग से रोस्ट किया है, ये देखिए खरबूजे के बीज भी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, अच्छे से क्रश हो रहे हैं वो। तो अब इसको हम एक मिक्सी के जार में दर्द डालकर दरदरा पीसेंगे और एक टेबलस्पून हम ये रोस्टेड dry fruits को अलग से निकाल लेंगे, जिससे कि उसको हम इमाम दस्ते में कूट देंगे, जिससे वो थोड़ा मोटा-मोटा रहेगा। तो जब वो हम उसमें डालेंगे तो वो मुंह में आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इसको हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सी के जार में डाल के और इसको हम इमाम दस्ते में मोटा-मोटा कूट लेंगे। और एकदम से फाइन पाउडर हमें नहीं बनाना है dry fruits का, थोड़ा दरदरा रखना है जिससे वो खाने में अच्छा लगता है जब dry fruits मुंह में आते हैं तो। तो ये देखिए मैंने एक टेबलस्पून जो dry fruits निकाले थे अलग से, उनको इमाम दस्ते में कूट लिया है। और इधर जो हमने मिक्सी के जार में पीसी है मेवा, तो ये देखिए मखाने इसमें से नहीं पिसे हैं, तो उसको हम इमाम दस्ते में कूट लेंगे, क्योंकि अगर अब इसको हम दोबारा चलाएंगे तो और चीज़ें एकदम फाइन पाउडर में ग्राइंड हो जाएंगी, जो हमें नहीं करना है। हमें थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो मखाने जो नहीं पिसते हैं उन, उनको आप निकाल के खल्लड़ में या इमाम दस्ते में अलग से कूट लीजिए।
तो ये देखिए, इनको हम ऐसे ही कूट लेंगे। और फ्रेंड्स, ये जो इसमें सारी चीज़ें मैंने डाली हैं बहुत ही न्यूट्रिशियस होती हैं, इनकी जो न्यूट्रिशियस वैल्यू एकदम हाई होती है। तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे 100 ग्राम गुड़ ले लिया है और इसकी हम चाशनी बनाएंगे और आधा कटोरी इसमें मैंने पानी डाला है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे मेल्ट करेंगे। और जो गुड़ होता है फ्रेंड्स, वो हम सभी को पस-, पता है कि सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद होता है, कफ और कोल्ड को बैलेंस करता है, immunity booster होता है और वेट लॉस में भी हेल्पफुल होता है। गुड़ आप खा सकते हैं, चीनी से आपका वेट बढ़ता है लेकिन गुड़ से इतना वेट नहीं बढ़ता है। तो ये देखिए, ये जो गुड़ है हमारा मेल्ट हो गया है और अब इसमें हम एक बॉयल ले लेंगे और बॉयल आने के बाद हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे, क्योंकि हमें जो चाशनी बनानी है वो एक तार की नहीं बननी है, जिसे हम कहते हैं कच्चे तार की, जो कि पाग के लिए बनाते हैं उस टाइप की बनानी है। देखिए, एक तार इसमें नहीं बन रहा है, इसका मतलब ये जो हमारी चाशनी है वो एकदम परफेक्ट। तो ये हमारी चाशनी एकदम परफेक्ट बन गई है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी हाफ़ कप नारियल का बुरादा और इसको भी हम एक मिनट तक, अ, भून लेंगे इसमें चाशनी में। तो नारियल का बुरादा भी आपको पता है अपने आप में बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो अब एक मिनट के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वो जो मेवा हमने दरदरी पीसी थी वो इसमें मिला दूँगी मैं। और इसको मिलाते हुए हम इसमें, अ, जो हमने खसखस और खरबूजे के बीज डाले थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसके बाद इसमें जो हमने एक टेबलस्पून अलग से खल्लड़ में या इमाम दस्ते में मेवा को कूट के रखा था वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें मैं डालूँगी एक टेबलस्पून किशमिश, क्योंकि किशमिश को ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं होती। और किशमिश भी एक बहुत अच्छी immunity booster है, स्किन को अच्छा रखती है, बोन को स्ट्रेंथ देती है। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे भूनते हुए। तो इसको हमें हार्डली तीन से चार मिनट के लिए भूनना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है मीडियम टू लो फ्लेम पर। अभी देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं, मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी और इसमें जो हीट है उसी में हम इसको थोड़ा सा कुक कर लेंगे। किशमिश को सबसे एंड में इसलिए डाला है क्योंकि वो बहुत जल्दी कुक हो जाती है। देखिए फूल गई है। मैंने गैस बंद करने से बस एक मिनट पहले किशमिश डाली थी। और अब इस मिक्सचर को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तभी हम इसके लड्डू बांध पाएंगे। इसको देखिए इस तरीके से फैलाकर हम ठंडा होने के लिए रख देंगे।
तो ये देखिए अब मिक्सचर ठंडा हो चुका है और इतना ठंडा हुआ है कि हम इसको हाथ से टच कर पा रहे हैं। ज़्यादा भी ठंडा हमें नहीं करना है, बस इतना ही ठंडा करना है जितना हम इसके, इसको टच करके और टच कर पाएँ और इसके लड्डू बांध पाएँ। तो ये देखिए तैयार है हमारे मेवा के immunity booster super healthy laddu, जिसको आप बनाइए, कान्हा का भोग लगाइए, बच्चों को दीजिए। और इसमें से फ्रेंड्स बहुत ही प्यारी स्मेल आ रही है, बहुत ही tasty और टेम्पटिंग ये दिखने में लग रहे हैं, खाने में तो उससे भी ज़्यादा होते हैं। तो बस क्या है, अब बनाने लग जाइए आप ये लड्डू। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए और पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। देखिए खा देखने में बहुत tasty लगते हैं, किसी गार्निशिंग की इसमें ज़रूरत नहीं है, अपने आप में बहुत ही tasty लगते हैं देखने में भी और खाने में तो होते ही हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।